नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल wealth बाज़ार पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जिस स्टॉक की बात करने वाले हैं वो स्टॉक एक ग्रुप कंपनी से बिलोंग करता है। आज इस वीडियो में complete fundamental analysis करने वाले हैं, साथ ही ये जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में कैसा परफॉर्म कर सकता है। हम एक डीप एनालिसिस करने वाले हैं, साथ ही जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन सा स्टॉक है और किस सेक्टर से बिलोंग करता है। तो हमारे साथ बने रहें, साथ ही बेल आइकन को दबा कर रखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने बताया, वो स्टॉक एक बिग ग्रुप से बिलोंग करता है, साथ ही वो स्टॉक बहुत ही फेमस है। अगर बात की जाए उस सेक्टर उस स्टॉक की, तो वो स्टॉक एक्चुअली में एफएमसीजी सेक्टर से आता है। चलिए हम सब चीज़ों को छोड़ते हैं और उस स्टॉक का नाम बताते हैं। इस स्टॉक का नाम है adani wilmar लिमिटेड। तो चलिए इस स्टॉक को हम पूरी तरह एक्सप्लोर करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं ये स्टॉक कैसा है, इसका वैल्यूएशन क्या है, क्या वाकई में एक स्टॉक मल्टीबैगर साबित हो सकता है या लोगों का नुकसान करा सकता है। उससे पहले मैं एक Disclaimer देना चाहूँगा, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ। यहाँ दी गई जानकारी केवल और केवल education purpose के लिए है, निवेश का कोई रिकमेंडेशन नहीं है। निवेश में बहुत जोखिम होता है। निवेश से पहले अपने सेबी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह जरूर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं adani wilmar स्टॉक कैसा है और आने वाले समय में इसका फ्यूचर क्या है। आइए अब समझते हैं कंपनी के प्रोडक्ट्स एंड हिस्ट्री के बारे में। बात करें कंपनी की तो कंपनी जैसा कि हमने बताया कंपनी एक एफएमसीजी कंपनी है, तो बेसिकली ये किचन कमोडिटी को ऑफर करता है। अब बात करें इसके प्रोडक्ट के पोर्टफोलियो पर, तो इसका प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो तीन कैटेगरी में डिवाइडेड है। पहला एडिबल ऑयल है, दूसरा packaging foods and FMCG and तीसरा इंडस्ट्रियल एसेंशियल है। आ, अब बात करें कंपनी के हिस्ट्री की, तो कंपनी उन्नीस सौ निन्यानवे में इस्टेब्लिश हुई थी, आ, जो कि adani wilmar लिमिटेड को उन्नीस सौ निन्यानवे में अदानी इंटरप्राइजेज और सिंगापुर स्थित विल्मर इंटरनेशनल के बीच एक समझौता के तहत इसको शामिल किया गया था। adani wilmar का ब्रांड फॉर्चून एक खाद्य तेल और खाद्य पदार्थ का मेजर ब्रांड है। 2014 और 2017 के बीच कंपनी ने इसी ब्रांड नाम के तहत चावल, सोया चंक्स और आटा जैसे अन्य पैकेजिंग फूड भी लॉन्च किया। 2019 और 2020 के बीच कंपनी ने ए लाइफ ब्रांड के तहत पर्सनल केयर बाजार में भी प्रवेश किया। अब समझते हैं कंपनी के एसेंशियल कंपोनेंट। इस जो डेटा देखने वाले हैं हम सारा डेटा स्टैंडअलोन बेसिस पे देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो मार्केट कैपिटलाइजेशन को देखा जाए तो adani wilmar का मार्केट कैपिटलाइजेशन तैंतालीस हज़ार पाँच सौ तेरह करोड़ के पास है और नंबर ऑफ शेयर की बात करें तो एक सौ उनतीस करोड़ यानी लगभग एक सौ तीस करोड़ इसके नंबर ऑफ शेयर मार्केट में इन्वॉल्व है। बात की जाए सबसे इंपॉर्टेंट इसको पी रेशियो को देखो तो एक सौ छप्पन के करीब है, जो कि ज़्यादा है अभी पी रेशियो। फेस वैल्यू देखा जाए तो वन है और डिविडेंड देखा जाए तो जीरो परसेंट है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर डेट देखा जाए तो कंपनी के ऊपर दो हज़ार एक सौ चौबीस करोड़ का डेट है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। अब इसके रिस्पेक्ट में अगर इसकी कंपैरिजन में कैश को देखा जाए तो तीन हज़ार पाँच सौ चौंतीस करोड़ का कैश है। वैसे कैश भी ज़्यादा है और दोनों को कंपेयर करके देखा जाए तो लगभग दोनों कंपनी जो है डेट फ्री कंपनी आती है। अब बात करें इसके लास्ट ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ की तो दो लगभग टू पॉइंट वन फोर यानी लगभग दो के आसपास का ईपीएस है, अर्निंग पर शेयर। दोस्तों आइए अब समझते हैं adani wilmar का जो quarterly result आया है वो कैसा रहा है। तो चलिए हम चलते हैं सबसे पहले मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर। मनी कंट्रोल वेबसाइट पर देखा जाए तो इन्होंने बताया है कि जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर जो इनका नेट सेल है वो फोर पॉइंट फाइव सेवन परसेंट से डिक्लाइन हुआ है। अगर हम बात करें दो हज़ार तेईस की तो मार्च दो हज़ार तेईस में ये लगभग इनका जो नेट सेल था तेरह हज़ार आठ सौ बहत्तर करोड़ था, वही मार्च दो हज़ार चौबीस में घटकर तेरह हज़ार दो सौ अड़तीस करोड़ हो गया, जो कि निकल कर आता है फोर पॉइंट फाइव सेवन परसेंट। बात करें इसके क्वार्टरली नेट प्रॉफिट की तो मार्च दो हज़ार तेईस में लगभग नाइन्टी थ्री करोड़ के आसपास था, वही मार्च दो हज़ार चौबीस में बढ़कर वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स करोड़ के आसपास आ गया है, जो कि लगभग निकल कर आता है सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास। बात करें इसकी ईबिटा की तो ईबिटा जो है दो हज़ार तेईस में था चार सौ इकतीस करोड़ के पास था, जो कि दो हज़ार चौबीस में बढ़कर लगभग चार सौ इकसठ करोड़ के आसपास आ गया है, जो कि निकल के आता है सिक्स पॉइंट नाइन सेवन परसेंट। बात करें अर्निंग पर शेयर की तो अर्निंग पर शेयर भी सीधे डबल से डबल हो गया है, जीरो पॉइंट सेवन टू लगभग डबल के आसपास है। जो मार्च दो हज़ार तेईस में जीरो पॉइंट सेवन टू था, वही मार्च दो हज़ार चौबीस में वन पॉइंट टू वन है, जो कि ठीक है। दोस्तों आइए अब समझते हैं adani wilmar share का share price forecast, analyst rating, broker research report, last one year का रिटर्न एंड लास्ट फाइव ईयर का रिटर्न। सबसे पहले हम देखते हैं लास्ट वन ईयर का रिटर्न। बात करें adani wilmar share की तो लास्ट वन ईयर का रिटर्न तो देखा जाए तो ये माइनस सोलह परसेंट का निगेटिव रिटर्न दिया है। और बात करें इसके शेयर प्राइस की तो ये लगभग तीन सौ अड़तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। अब देखते हैं adani wilmar का लास्ट फाइव ईयर का रिटर्न। फाइव ईयर का देखा जाए तो लास्ट फाइव ईयर में माइनस ग्यारह परसेंट का रिटर्न दिया है। बात करें इसके शेयर प्राइस फोरकास्ट की तो मनी कंट्रोल वेबसाइट के अकॉर्डिंग देखा जाए तो इसका जो शेयर प्राइस फोरकास्ट बताया गया है चार सौ पचपन रुपये और जो मीन रह सकता है तीन सौ चौहत्तर रुपये और लो जो बताया गया है तीन सौ पच्चीस रुपये बताया गया है। अगर आप शेयर का जो प्राइस देखोगे वो लगभग तीन सौ अड़तीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इसका मतलब साफ जाहिर है कि लो प्राइस पे इसका टच करने वाला है, तीन सौ पच्चीस के आसपास आ चुका है। अब बात करते हैं एनालिस्ट रेटिंग रिपोर्ट। अगर मनी कंट्रोल अकॉर्डिंग देखा जाए तो पच्चीस परसेंट एनालिस्ट बाई का, बाई का रेटिंग दिया है, पच्चीस परसेंट आउट परफॉर्म का रेटिंग दिया है, पच्चीस परसेंट होल्ड का रेटिंग दिया है और पच्चीस परसेंट अंडर परफॉर्म का रेटिंग दिया है।
बात करें ब्रोकर रिसर्च की तो मनी कंट्रोल के अकॉर्डिंग, वेबसाइट के अकॉर्डिंग के आर चौकसे ने 8 मई 2024 को अपनी रिपोर्ट पब्लिश में बताया कि जो इसका टारगेट है तीन सौ सत्तावन का है, रिको प्राइस जो है तीन सौ छत्तीस रुपये का है। दोस्तों आइए अब समझते हैं adani wilmar share का फाइनेंशियल स्टैंडअलोन बेसिस पर। सबसे पहले बात करते हैं रेवेन्यू की। रेवेन्यू को देखा जाए तो 2015 में लगभग पंद्रह सौ पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास था, फिर 2016 में सत्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा हुआ, फिर दो अगर 2022 की बात करें तो लगभग बावन सौ करोड़ के आसपास पहुंच गया, फिर 2023 में पचपन करोड़ के आसपास पहुंचा, लेकिन 2024 में ये नंबर घट के उनचास हज़ार दो सौ बावन करोड़ के आसपास का रह गया। बात करें इसके नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट 2015 में लगभग छप्पन करोड़ के आसपास था, फिर 2016 में एक सौ अड़तीस करोड़ के आसपास था। अगर बात करें 2022 की तो 2022 में इसने पीक बनाया था 807 का नेट प्रॉफिट। इसके बाद ये लगातार डिक्लाइन हो रहा है, जो कि घटते घटते 2024 में 278 करोड़ के आसपास का आ गया है। बात करें इसकी ईपीएस की तो ईपीएस भी 2015 में लगभग 5 के आसपास था, 2016 में 12 के आसपास था। और बात करें 2022 की तो ये लगभग 7 के आसपास पहुंच गया था, लेकिन उसके बाद ये लगातार ईपीएस घट रहा है, जो कि किसी भी कंपनी के लिए ठीक नहीं माना जाता है। बात करें इसको आरओई के लिए तो आरओई भी लगभग 2015 में छः के आसपास था, फिर 2016 में 13 के आसपास पहुंच गया, फिर 2022 में लगभग 11 के आसपास पहुंचा। उसके बाद ये लगातार डिक्लाइन होते जा रहा है और आज ये आरओई, आरओई मतलब रिटर्न ऑन इक्विटी लगभग 3.36 के आसपास पहुंच गया, जो कि ये भी ठीक नहीं है किसी भी कंपनी के लिए। जब आरओई नीचे आता है तो ऐसा माना जाता है कि कहीं ना कहीं किसी इस कंपनी को प्रॉफिट में नुकसान हो रहा है या इसको घाटा हो रहा है। बात करें डेट टू इक्विटी की तो डेट टू इक्विटी 2015 में 1.68 था, लेकिन 2024 में देखा जाए तो 0.26 है। यानी डेट टू इक्विटी तो इस कंपनी के लिए बेटर माना जाएगा, क्योंकि ये डेट टू इक्विटी जो है लगातार इसका घटते जा रहा है। तो अगर ऐसा माना जाता है किसी भी कंपनी के ऊपर अगर डेट टू इक्विटी घट रहा है, इसका मतलब कंपनी जो है अपने ऊपर से कर्ज जो है कम कर रही है या कर्ज मुक्त होना चाहती है। दोस्तों आइए अब समझते हैं share holding pattern of adani wilmar share. सबसे पहले हम बात करते हैं प्रमोटर होल्डिंग की। प्रमोटर होल्डिंग को देखा जाए तो मार्च 2023 में 87.94% था, जो कि मार्च 2024 में घटकर 87.87% है। हालांकि ये जो है इनका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है लगभग 88% के आसपास बना हुआ है। यानी इनकी पैटर्न शेयर होल्डिंग पैटर्न देखकर ऐसा लगता है कि जो प्रमोटर है अपने इस स्टॉक में बहुत ही इंटरेस्टेड है। बात करें एफ आई की एफ आई जो है मार्च 2023 में लगभग 1.27% इनका स्टैक था, जो कि मार्च 2024 में घटकर मात्र 0.77% रह गया है। इससे साफ जाहिर है कि एफ आई भी इस स्टॉक में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। बात करें डी आईज़ की तो डी आईज़ जो है मार्च 2023 में 0.11% था, जो कि मार्च 2024 में बढ़कर 0.29% है। हालांकि ये जो परसेंटेज इंक्रीज हुआ है बहुत ही कम है, यानी ऐसा लग रहा है कि जो डी आईज़ भी है इस स्टॉक में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, क्योंकि इनका जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है बिल्कुल 1% से भी नीचे है, बहुत ज़्यादा नीचे है। बात करें पब्लिक होल्डिंग पैटर्न की तो पब्लिक होल्डिंग पैटर्न जो है मार्च 2023 में लगभग 10.68% था, जो कि मार्च 2024 में बढ़कर 11.08% रह गया है। इससे अगर इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखकर ऐसा लगता है कि जो पब्लिक की होल्डिंग है लगातार जो है इंक्रीज हो रही है। इससे साफ जाहिर है कि जो एफ आईज़ और डी आईज़ है इस स्टॉक में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है। आइए अब समझते हैं कंपनी की मेजर स्ट्रेंथ क्या क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं डेट की। डेट की बात करें तो कंपनी के ऊपर बहुत ही कम कर्ज है, तो एक मेजर स्ट्रेंथ है जो कंपनी एक मतलब कर्ज मुक्त कंपनी के आसपास, यानी डेट फ्री कंपनी कह सकते हैं इसको। बात करें दूसरे पॉइंट की तो दूसरे पॉइंट की बात करें तो कंपनी तो अपना जो शेयर है कोई भी प्लेस कर नहीं रखा है, तो ये एक किसी भी शेयर के लिए बहुत ही अच्छा सिग्नल माना जाता है कि प्रमोटर जो है अपने स्टॉक और अपनी कंपनी पे विश्वास रखते हैं, इसलिए वो कोई भी मतलब शेयर जो है प्लेस कर नहीं रखा है, मुझसे प्लेस मतलब भी कर नहीं रखा है। ठीक है, बात करें तीसरे पॉइंट की तो book value per share improving from last two year, तो इनका बुक वैल्यू है लास्ट टू ईयर से इंक्रीज कर रहा है, तो ये भी ठीक है। बात करें चौथे पॉइंट की तो increasing revenue every quarter from past two quarter, revenue जो है पास्ट टू क्वार्टर से ही इनका इंक्रीज हो रहा है। बाकी जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर जो भी इनका रेवेन्यू रहा है लगातार डिक्लाइन ही रहा है, बट लास्ट टू क्वार्टर से इंक्रीज का है कि ये एक मेजर स्ट्रेंथ नहीं कहा जाएगा, हालांकि दो क्वार्टर से आ रहा है ठीक, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हैं। दोस्तों आइए अब समझते हैं कंपनी का वीकनेस। adani wilmar share को देखा जाए तो लास्ट क्वार्टर में म्यूचुअल फंड की होल्डिंग जो है डिक्रीज हुई है। इससे साफ जाहिर है कि म्यूचुअल फंड होल्डिंग जो है अपनी डिक्रीज कर रहे हैं। बात करें एफ आईज़ और डी आईज़ की तो इनकी जो होल्डिंग है काफ़ी कम है इस स्टॉक में, मात्र 0.77% जो है एफ एफ I S की होल्डिंग है और डी I S की होल्डिंग मात्र 0.29% है, जो कि एक नेगेटिव साइन है। बात करें R O C and R O E की तो लास्ट टू ईयर से इनका जो R O C and R O E है लगातार डिक्लाइन हो रहा है। इससे साफ जाहिर है कि कंपनी जो है अपना नेट कैश फ्लो जनरेट नहीं कर पा रही है। बात करें एनुअल नेट प्रॉफिट की तो लास्ट टू ईयर से एनुअल नेट प्रॉफिट भी डिक्लाइन हो रहा है, ये कंपनी के लिए अच्छी बात नहीं है। तो दोस्तों ये रहा complete fundamental analysis of Adani Wilmar share.
आगे की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबा के रखें, जो कि आगे जो फंडामेंटल मैं करने वाला हूं जो आपके आसानी से मिल जाए। तो हमारे साथ बने रहे, साथ ही बेल आइकन को दबा के रहे।